सपा के नेता नासिर कुरिसी भी बोट डालने के बाद पत्रकारों से रुवारू हुए उन्होंने कहा कि मेयर पर और सत्तर वाडों पर उनकी जीत पक्की है उन्होंने कहा कि उन्होंने सपा को जॉइन करके विल्कुल सही काम किया क्योंकि काम बोलता है जो काम सपा ने किया है उसका परिडाम निश्चित रूप से सामने आएगा। आजी जी आपके लिए ये कहना मुनासिब होगा कि आपके लिए नए अपड़ाओ है। तो कैसा लग रहा है आप। अजी जी आपके लिए ये कि आपके लिए ये कहा है। तो इंशालला परिडाम तो आएगा एक तारीक को लेकिन दिखाई दे रहा है कि आज मुरादबाद जनपत के अंदर 70-70 वाड जहां से हमारे सवासत लड़ आए। 70-70 वाड जीतेंगे और इंशालला य्यूसवप अन्सारीस हाब को यहां से मिर बना करके एक एक जीत दिलाने का काम कर रही है। ये जनता, जनता दिखा रही है और तमहामी बूतों पे साइकली साइकली चल रही है। और इसालला सतर के सतर वाड जीत चुके और यूसर बंसारी साब मेर बन चुके अब तो जितना भी बोट आगे को है वो मुनाफ़े में है अब तक तो जो है मेर भी बन गया सतर वाड भी इसालला जीत गए शाल यह बताये आपको अपनी जो है जो प्रतेज़न्दी है वो किसे मानती है हमारी सीध है भारती जनता पार्टि से है औरशालॐ जनता continuous के मानेंगे और 오빠 आपो जनता ने दूल चटा दी अतरव वजा है वजा हमारा नारा काम बोलता है मानने अगले से यादब जी ने जो काम किया है वो किसी चुपा रही है क्योंकि पिर्देश के अंदर एक एध्यासिक काम किया है जिसके लिए हर वर्क का आज आपनी ये कह रहा है और इसालना आने वाली 2019 में भी हमारी पूर तरीके से सीट आएंगी और 2022 में इत तो आपके हैं से कोई बड़ा नेता है कोई निकलकर नहीं आ रहा है थेखिए बड़ा नेता किया मानने अगले से यादब जी ने हमारे जो बड़े नेता है उनको कमान जोफी है यहाँ पर देश क्टिया आए है धर्मेंदर है यादबजी आए है हमारे लिए तो वह भुत कर दो कर दो पो है कोई वाल हिवा बड़ी तो फनें तो कर दो घूंसे कोई पड़े नाम नहीं नहीं दिखाई दिया कि